प्यारे बच्चों नमस्ते, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो देखिए स्टूडेंट, आज हम लोग क्या देखने वाले हैं, तो आज हम देखेंगे क्लास सेवन geography का जो चैप्टर नंबर सेवन है, इसका क्वेश्चन और आंसर हम लोग देखने वाले हैं। और आप लोगों को बता दूँ कि इसका जो एक्सप्लेनेशन का वीडियो है ना, मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, तो आप लोग प्लेलिस्ट में जा करके हमारे वीडियोस को देख सकते हैं, ठीक है। और यही नहीं, इसके जो आपके मतलब geography के जो आपके दूसरे चैप्टर्स हैं वो भी कंप्लीट हो चुके हैं, तो जब आप प्लेलिस्ट में जाएँगे ना तो वहाँ पर आपको सारे वीडियोस मिल जाएँगे, ठीक है। तो चलिए अभी हम देखते हैं। तो देखिएगा यहाँ पर सबसे पहला सवाल आप लोगों के सामने ये रहा। देखो बच्चों, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि complete the statement using correct options. जैसे यहाँ पर क्वेश्चंस दिए गए हैं, राइट, और उसके नीचे ना चार ऑप्शंस दिए गए हैं, तो आपको क्या करना है, सही ऑप्शन को यहाँ पर टिक करना है, बताना है कि इसमें से कौन सा आंसर राइट होगा। तो पहला सवाल देखिएगा, इसमें क्या लिखा हुआ है कि the apparent movement of the sun means, यानी कि जो सन का अपेरेंट मूवमेंट है ना वो क्या होता है। तो आप लोगों को पता होगा, मैंने जब लेसन पढ़ाया था तो उसमें बताया था कि apparent movement of the sun क्या होता है। जैसे कि जो सन है वो हमें ऐसा लगता है कि कभी वो साउथ की तरफ जा रहा है, फिर कभी वो नॉर्थ की तरफ जा रहा है, यानी पूरा प्रोसेस ऐसे ही चलता रहता है, नॉर्थ से साउथ, साउथ से नॉर्थ, ठीक है। तो इसी मूवमेंट को हम क्या कहते हैं, apparent movement of the sun. तो बताइए ये कहाँ पे लिखा हुआ है। तो अगर आप ऑप्शन ए देखेंगे तो इसमें क्या लिखा है कि the sun revolves around the earth in a year, ऐसा कुछ हमने पढ़ा था अपेरेंट मूवमेंट में, नहीं, मतलब ये तो गलत हो जाएगा। B, it appears that the sun moves to the north और साउथ इन अ ईयर, ठीक है, ये भी नहीं होगा। ओके, हाँ ये होगा, क्योंकि हम मतलब हमें ऐसा लगता है ना कि जो सन है वो क्या हो रहा है, नॉर्थ या फिर साउथ की तरफ मूव कर रहा है, तो यही आपका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। बाकी ये तो गलत है कि the earth keeps on changing its position, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है, इसको हम अपेरेंट मूवमेंट नहीं कहते हैं। तो बताइए इसमें सही जवाब क्या होगा, ऑप्शन बी। देखो यहाँ पे इसका आंसर लिखा हुआ है, आप देख सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं, सेकंड वाला। देखो इसमें क्या लिखा है कि if the axis of the earth were not tilted, यानी कि अगर हमारे अर्थ का जो एक्सिस है वो टिल्टेड नहीं होता, वो झुका, जैसे कि आप सभी लोग जानते हो जो हमारी पृथ्वी है वो साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है अपने अक्ष से, है ना। तो अगर ऐसा ना होता तो फिर क्या होता, तो फिर ये, ये कंडीशन बनती कि पूरे साल जो है, मतलब कोई भी पर्टिकुलर प्लेस है ना, वहाँ पर पूरे साल, साल के मतलब हर दिन जो ये है ना मौसम, ठीक है, क्लाइमेट हमेशा सेम रहता है, उसमें हमें चेंजेस देखने के लिए नहीं मिलते। जैसे अभी हमें चेंजेस देखने के लिए मिलते हैं कि कभी ठंडी का मौसम आ जाता है, कभी गर्मी का मौसम आ जाता है, है ना। तो अगर ऐसा होता कि वो टिल्टेड नहीं है तो फिर हमें ये सारी चीजें हमारे अर्थ के ऊपर घटित हुई दिखाई नहीं देती। तो बताओ यहाँ पे सही उत्तर क्या हो जाएगा, तो पहले है कि the earth would not have rotate rotated around itself, नहीं ये ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, टिल्टेड ना होता तो भी वो घूम पाता। Okay, the earth would have revolved around the sun with the greater velocity, ऐसा कुछ होता है क्या? नहीं। फिर different parallels on the earth would have experience the same climate throughout the year. देखो बच्चों ये आपका सही जवाब है कि जो अलग-अलग पैरेलल्स हैं, यानी कि जो हमारे लैटिट्यूड्स हैं अर्थ के ऊपर, उन मतलब उन पर ना हमेशा क्या रहता, हमेशा सेम क्लाइमेट ही रहता पूरे साल, उसमें हमें चेंजेस देखने के लिए नहीं मिलते। तो यही आपका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल देखेंगे, थर्ड वन। देखो बच्चों इसमें क्या लिखा हुआ है कि twenty first June and twenty second December are solstice days, that is, मतलब देखो जैसे हम लोगों ने पढ़ा था कि ट्वेंटी फर्स्ट जून और ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर को क्या होता है, सोलस्टिस डेज होते हैं, है ना। आपको इक्विनॉक्स भी मैंने पढ़ाया था, सारी चीजें मैंने पढ़ाई थी, एक डायग्राम बना करके आप लोगों को सब कुछ डिटेल में समझा दिया था, राइट। तो उसमें हमने देखा था कि बाईस दिसंबर और इक्कीस जून को हम क्या कहते हैं, सोलस्टिस डेज कहते हैं। अब इसके पीछे का कारण क्या है, क्यों हम इसको सोलस्टिस डेज कहते हैं? तो देखो यहाँ पे ना कुछ ऑप्शन दिए गए, इन्हीं ऑप्शन में से आपको सही आंसर को टिक करना है। तो क्या दिया है यहाँ पे देखिएगा कि the sun starts its southward journey from Tropic of Cancer on twenty first June. बिल्कुल सही बात बोली जा रही है। देखो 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 मैं आपको बताऊं, अगर आओ थोड़ा ड्रॉ करके समझाती हूँ। देखो ये हमारा अर्थ है, है ना, तो इसमें मैंने आपको सारी चीजें बताई दी थी। वैसे ये क्या है, ये हमारा इक्वेटर है, ठीक है प्यारे बच्चों, इक्वेटर, ओके ओके ठीक। और फिर उसके बाद यहाँ पर देखना ट्रॉपिक ऑफ कैंसर ये रहा, ठीक, और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न जो है वो हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न ये रहा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे अपोजिशन कैसा होता है, जैसे जो हमारा, अ, सन है ना, सन की परपेंडिकुलर रे इक्कीस मार्च को यहाँ पे पड़ती है, इक्कीस मार्च को, ठीक है। फिर ये ऐसे करके ट्वेंटी फर्स्ट जून को यहाँ पे पहुंच जाती है, यानी कि ट्रॉपिक ऑफ, देखो ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, समझे, ये हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है, भूलो मत, मैंने ये पूरा बना करके आप सभी लोगों को बताया था, ठीक है। फिर ये क्या होगा, यहाँ पे तेईस सितंबर को यहाँ पर ये पहुंच जाता है, तेईस सितंबर को, फिर ये ऐसे करके यहाँ पर पहुंच जाता है बाईस दिसंबर को, ठीक है। तो यहाँ पर देखो क्या हो रहा है, ट्वेंटी फर्स्ट जून को ये साउथ की तरफ आना शुरू हो जाता है और फिर ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर से क्या होगा, अ, फिर से ये नॉर्थ की तरफ जाना शुरू हो जाएगा। तो वही है, यहाँ पे इनको सोलस्टिस डेज क्यों कहते हैं, इसीलिए कहते हैं कि जो हमारा सन है ना वो ट्वेंटी फर्स्ट जून से साउथ की तरफ जाना शुरू कर देता है, है ना, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से साउथवर्ड, देखो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से साउथ की तरफ जा रहा है ना, और फिर ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर को क्या होता है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न से उधर नॉर्थ की तरफ जाने की कोशिश करने लगता है। देखो ये नॉर्थ होता है, ये साउथ होता है, तो ये नॉर्थ की तरफ जाने लगता है, राइट। तो इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं, सोलस्टिस डेज कहते हैं। तो देखो यहाँ पे वही लिखा हुआ है पूरा, इसका ऑप्शन आप पढ़ लेना। देखो and northward journey from Tropic of Capricorn on twenty second December, तो ये आपका सही जवाब हो जाएगा। बाकी सबको काट दो, हमें आंसर मिल चुका है, बस हमारा काम खत्म, ठीक है। ये सब नहीं होगा कि दक्षिणायन ऑन द सन, ये नहीं होगा, ठीक है। फिर ये उत्तरायण, ये भी नहीं होगा। आओ अब अगला सवाल देखते हैं। यहाँ पर आपका चौथा क्वेश्चन है कि The revolution of the earth around the sun and the tilt of the axis of the earth together are responsible for the following seasons. यानी कि जो हमारा अर्थ है प्यारे बच्चों, वो क्या होता है, वो सन के चारों तरफ रिवॉल्व करता है और इसका टिल्टेड एक्सिस भी है, है ना। तो ये रिस्पॉन्सिबल है, किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है, मतलब कौन कौन से सीजन के लिए रिस्पॉन्सिबल है टिल्टेड एक्सिस और जो रिवॉल्यूशन करता है सन हमारे अर्थ, मतलब हमारा अर्थ सन के चारों तरफ, तो वो कौन से सीजन के लिए रिस्पॉन्सिबल है? Summer, rainy, retreat monsoon and winter. तो देखो बच्चों, आप लोगों को पहले मैं बता दूं कि ये जो हमारा, हमारे अर्थ का, हमारे अर्थ का रिवॉल्यूशन है और वो टिल्टेड एक्सिस है ना, तो वो बस दो ही सीजन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, एक तो समर सीजन, दूसरा आपका विंटर सीजन। बाकी जो आप देखते हो ना, ये रेनी सीजन वगैरह, रिट्रीटिंग मानसून, ये सभी लोकल क्लाइमेटिक कंडीशन के कारण ऐसा होते हैं, ठीक है। ये अलग अलग जगह पे अलग अलग प्रकार से होता है। तो मेनली तो दो ही यहाँ पे सीजन आते हैं आपके, समर और विंटर। तो बताइए समर एंड विंटर कहाँ पर है? ये रहा समर एंड विंटर, ये आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस बात को ध्यान में रखना, वरना आपको लगेगा रेनी सीजन भी तो आता है ना, तो इसको भी इंक्लूड कर लेते हैं। नहीं, आप लोगों ने एक्सप्लेनेशन में देखा होगा वो लोकल क्लाइमेटिक कंडीशन की वजह से ऐसा हो, ऐसा होता है, ठीक है ना। तो, अ, कीप इन माइंड कि इसमें बस दो ही सीजन यहाँ पे मेनली रिस्पॉन्सिबल, मतलब दो ही सीजन के लिए रिस्पॉन्सिबल है ये वाली कंडीशन, वरना ठीक है। चलो दूसरा देखो, answer the following questions. Question के आंसर बताने हैं। पहला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पे कि what leads to the occurrence of season, ठीक है। चलो बताओ, अकरेंस ऑफ सीजन मतलब सीजन कैसे, अ, हमें उसमें चेंजेस देखने के लिए मिलते हैं, ये कैसे घटित होता है ये वाली घटना। तो देखिएगा, अरे सिंपल सी बात है ना, हमारा जो अर्थ है वो सन के चारों तरफ रिवॉल्व हो रहा है, तो ये एक कारण है, और दूसरा हमारा अर्थ का टिल्टेड एक्सिस है ना, तो ये दो चीजें रिस्पॉन्सिबल है फॉर चेंजेस ऑफ सीजन, है ना। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा है कि the revolution of the earth around the sun and the tilt of the axis of the earth leads to the occurrence of season, है ना। इसी के कारण क्या होता है, सीजन में हमें चेंजेस देखने के लिए मिलते हैं। अगला सवाल है कि what is the duration of the day on equinox, यानी कि देखो बच्चों जब हमारा इक्विनॉक्स होता है तो उस टाइम पे ड्यूरेशन जो है डे का वो कितना होता है। तो मैंने आपको बताया था इक्विनॉक्स कहाँ पर होता है। देखो ये जो दोनों है ना, देखो यहाँ पर, यहाँ पर ये होता है हमारा इक्विनॉक्स, ठीक है, हम्म, ये स्प्रिंग होता है, ये ऑटोमनल, ये भी मैंने आपको बताया था, ये होता है आप लोगों का स्प्रिंग इक्विनॉक्स और ये होता है ऑटोमनल इक्विनॉक्स, ठीक है, ऐसे करके मैंने आपको बताया था, बराबर। तो इस दिन क्या होता है, जब हमारा इक्विनॉक्स रहेगा ना, चाहे वो स्प्रिंग वाला हो या फिर ऑटमनल वाला हो, यहाँ पर होता क्या है कि जो आपका ये होता है, क्या कहते हैं, दिन और रात दोनों ही गोलार्ध में, मतलब साउदर्न हेमिस्फीयर में भी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में भी सेम टू सेम होते हैं। यानी कि डे होगा हमारा बारह घंटे का, एज वेल एज जो नाइट है ना ये भी कितने घंटे की हो जाएगी, बारह घंटे की। तो वही दिया यहाँ पे कि द ड्यूरेशन, इसका आंसर देख लेना, The duration of the day and night remained, remains same, that is 12 hours day and 12 hours night on equinox. ठीक है, इक्विनॉक्स पे ऐसा ही होता है। ठीक है भाई, आगे बढ़ो। Why is the effect of the season not experienced in the equatorial region? देखो बच्चों, जैसे मैंने आप लोगों को पढ़ाया भी था कि जो हमारे इक्वेटोरियल रीजन होते हैं ना, यानी जो इक्वेटर के पास वाले रीजन होते हैं, वहां पे हमें सीजन में ज्यादा डिफरेंस देखने के लिए मिलता नहीं है, वो लगभग मॉडरेट ही बने रहते हैं पूरे साल। तो अब इसके पीछे का कारण क्या है, तो इसके पीछे का कारण सीधा सा और सिंपल सा है। देखो जो हमारा सन है ना वो इसके आसपास में ही भटकता रहता है, ठीक है, इसके कारण इसका जो ये है ना, आ, मतलब यहाँ का जो सीजन है उसमें ज्यादा हमें चेंजेस देखने के लिए मिलते नहीं है। तो देखो भाई इसका आंसर क्या होगा, देखो आप ना इतना काट सकते हो, मैं आपको बता रही हूँ, हम्म, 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 इतना काट सकते हो। अरे रुको, ये जो है ना ये ना लिखोगे ना तो भी चलेगा, इसको मत लिखो, ठीक है। यहाँ से लिखना शुरू करो, इतना काट देना, देख लो मैं आपको बता रही हूँ, इतना काट देना, हाँ यहाँ से लिखना शुरू करना। अब देखो एक बात बताओ, जो अभी डायरेक्टली पीडीएफ देखने जाएगा, पीडीएफ में तो उसको पूरा लिखा हुआ मिलेगा, है ना, तो उसको पूरा ही पढ़ना पड़ेगा, इसीलिए वीडियो भी देखो, पीडीएफ का भी यूज करो, दोनों ही आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे। क्योंकि यहाँ पे कुछ मिस्टेक होती है ना, मैं आपको लाइव में बता, मतलब अभी पढ़ा रही हूँ तो मैं बता दूंगी, लेकिन जब बस आप पीडीएफ में देखोगे तो अगर कुछ एक आध मिस्टेक रहा तो फिर आपको कौन बताएगा, इसीलिए वीडियो भी देखो और पीडीएफ भी आपकी हेल्प तो करेगा ही, है ना, ये पीडीएफ भी मिल ही जाएगी। तो देखिए क्या लिखा है कि इन दिस रीजन, ये रीजन में क्या होता है, यानी इक्वेटोरियल रीजन में the sun rays are perpendicular throughout the year, यानी कि जो सन रेज है वो परपेंडिकुलर होता है थ्रू आउट द ईयर, ठीक है। So there is not so much difference in temperature throughout the year. तो इसीलिए मतलब लगभग अगर देखा जाए तो पूरे साल जो सन है ना वो कैसा रहता है, ये वाले एरिया में इक्वेटोरियल रीजन में परपेंडिकुलर ही होता है, ठीक है। इसीलिए हमें यहाँ पे सीजन में ज्यादा, अ, डिफरेंसेस देखने के लिए मिलते नहीं है। समझ में आया? Hence the effect of season is not experience in the equatorial region. तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक इसका आंसर लिख देना, बस ये खत्म हो जाएगा, इसको आप काट सकते हो, ठीक है। आओ रुको, चलो यहाँ पर देखो, Why is the effect of the season not experience, ये तो मैंने पढ़ा दिया ना, हाँ यहाँ पे देखो ये वाला।
Why is the sun visible for more than 24 hours during Dakshinayan in the region between the Antarctic Circle and the South Pole? यानी कि जब भी ये दक्षिणायन होता है ना प्यारे बच्चों, तो वहाँ पर, वहाँ पर जो हमारा सन है, ठीक है, वो अंटार्कटिक सर्कल से लेकर के साउथ पोल में वो 24 आवर से भी ज्यादा का क्यों होता है, इसके पीछे का कारण बताना है। देखो जैसे जब दक्षिणायन होगा ना, जैसे आप सभी जानते हो यहाँ पे अंटार्कटिक सर्कल, इधर आर्कटिक होता है, इधर अंटार्कटिक सर्कल होता है। अंटार्कटिक सर्कल से साउथ पोल में यहाँ पर ना जो सन है वो 24 आवर से भी ज्यादा का यहाँ पे वो दिखाई देता है। तो क्यों, इसके पीछे का कारण क्या है बताओ। तो ये है, The sun is visible for more than 24 hours during Dakshinayan in the region between the Antarctic Circle and the South Pole because, क्यों ऐसा? Because of the tilted axis of the earth during Dakshinayan the South Pole faces toward the sun. यानी कि जब दक्षिणायन होता है ना प्यारे दोस्तों, तो जो हमारा साउथ पोल है वो हमारे सन के सामने रहता है और ये पूरा मतलब, मतलब बहुत टाइम तक चलता है, इसीलिए तो वो 24 घंटे से भी ज्यादा वहाँ पे विजिबल होता है, ठीक है। मैंने ये लेसन में ये सारी चीजें बताई थी प्रॉपरली, आपके टेक्स्ट बुक में ना ये डायग्राम ऐसे करके बनाया गया था जिसमें हमने बहुत अच्छे से समझने की कोशिश की थी। तो मैं कह रही हूँ ना, अगर जिसने वो, मैंने इस चैप्टर को दो पार्ट में पढ़ा है, ठीक है, अगर आपने वो दोनों पार्ट्स को अच्छे से कर लिया ना, फिर समझ लो ये, ये चैप्टर के कोई भी क्वेश्चन आने दो, आप उनको जरूर सॉल्व कर पाओगे, ठीक है, इसीलिए आप जरूर उसको देख लीजिएगा। चलिए भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं कि why are penguins not found at the north pole, यानी कि नॉर्थ पोल पे जो पेंगुइन्स हैं वो क्यों नहीं पाए जाते। तो बताओ इसके पीछे का कारण क्या है। सीधा सा और सिंपल सा है, वहां का क्लाइमेटिक कंडीशन, ठीक है, जैसे जो जीव जंतु होते हैं ना वो कहाँ पे, मतलब कहाँ पे फलते फूलते हैं, कहाँ पे वो आते हैं, जहाँ पर क्लाइमेटिक कंडीशन उनके अनुकूल होता है वहाँ पर, ठीक है। तो पेंगुइन्स के लिए वो नहीं है। ओके, आप देखिएगा यहाँ पे लिखा हुआ है, जैसे, अ, हर चीज देखा जाता है ना क्लाइमेटिक कंडीशन के साथ साथ वहाँ का सराउंडिंग कैसा है, कैसे जीव जंतु रहते हैं, तो ये सारी चीजें डिपेंड करती हैं, ठीक है। उसी के आधार पर क्या होता है कि वहाँ पे पर्टिकुलर टाइप का जो एनिमल है वो पाया जाता है, ठीक है। देखो यहाँ पे इसका आंसर मैं आपको पढ़ करके बताती हूँ, समझ में आ जाएगा। देखो penguins are the birds that can not fly और रन फास्ट, यानी कि जो पेंगुइन है ना ये मतलब उड़ भी नहीं सकता, ये बर्ड, ठीक है, ये ऐसा बर्ड है जो उड़ भी नहीं सकता और ये जोर से मतलब तेज से भाग भी नहीं सकता, ठीक है। In the polar region of the northern hemisphere, मतलब जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का जो पोलर रीजन है वहाँ पे ना ये सारे जीव पाए जाते हैं। देखो रेनडियर पाया जाता है, पोलर बेयर्स पाए जाते हैं, आर्कटिक फॉक्सेस पाए जाते हैं, ठीक है। तो these animals can be dangerous for penguins, तो ये जो सारे एनिमल्स है ना ये सभी उसके लिए डेंजरस हो सकते हैं, इसीलिए क्या होता है कि पेंगुइन्स वहाँ पर नहीं पाए जाते हैं, समझे। तो ये होता है इसके पीछे का कारण। ओके, समझ में आया। तो मैंने बोला ना कि सराउंडिंग बहुत हद तक डिपेंड करता है कि यहाँ पे किस टाइप का जीव पाया जाएगा। ओके, अब पेंगुइन्स बेचारा तो उड़ भी नहीं सकता ना भाग सकता, अगर वहाँ पे वो रहेगा तो ये लोग तो इसको नुकसान पहुँचा देंगे ना, इसीलिए वो वहाँ पे नहीं पाया जाता है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर थ्री है कि rewrite the following statements after correcting them, यानी कि यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, उनको सही करके आप लोगों को लिखना है। तो पहला सवाल देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, पहला स्टेटमेंट कि the earth velocity varies according to the period of revolution, यानी कि जो हमारे अर्थ का वेलोसिटी है, यानी अर्थ का जो स्पीड है, ठीक है, वो क्या होता है, वो उसमें हमें चेंजेस देखने के लिए मिलते हैं, यानी कि वो वेरिएबल होता है, वेरी करता है, ठीक है। तो क्या ये बात सही में सच है? ठीक है, सच है। तो आओ मैं आपको बताती हूँ। तो ये बिल्कुल यहाँ पर पहले पढ़ लेते हैं, फिर मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ। देखो इसका आंसर ये होगा कि the earth velocity varies due to the gravitational forces of the sun and the earth. सुनो ध्यान से, जो हमारा अर्थ है ना, ठीक है, अब उसका जो जैसे मान लो वो क्या कर रहा है, वो रिवॉल्व कर रहा है हमारे सन के चारों तरफ, ठीक है, तो उसकी जो वेलोसिटी यानी कि जो स्पीड है ना वो वेरी करती है। क्यों वेरी करती है? तो देखो जैसे हमारे सन के पास भी ग्रेविटेशनल फोर्स है, हमारे अर्थ के पास भी ग्रेविटेशनल फोर्स है, तो इन दोनों के ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण उनका जो स्पीड है ना उसमें हमें वेरिएशन देखने के लिए मिलता है। कहीं पर अर्थ ज़्यादा जोर से मतलब ज़्यादा तेजी से घूमेगा और कहीं पे कम, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे, देखो द स्पीड कब ये तेज होता है कब धीरे होता है, इधर भी देख लो, the speed of the earth gets reduce during the aphelion position. देखो जब एफिलियन पोजीशन होता है ना, एफिलियन पोजीशन क्या होता है बताएँगे जरा। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि जो हमारा इधर देखो, मतलब ये हमारे, और रुको, ये हमारे सूरज जी, ठीक है, और ये हमारा पृथ्वी का क्या है, ये पूरा मार्ग है, ठीक है, मतलब पृथ्वी जो है ऐसे करके इसके ऐसे ऐसे घूम रही है, ठीक है। तो जब देखो जब ये सबसे पास में हमारी अर्थ रहेगी तो इसको हम कहते हैं पेरीहेलियन, है ना, और जब दूर में रहेगी हमारे सन से तो इसको हम कहते हैं एफिलियन, ठीक है। तो जब एफिलियन वाला यानी कि ये वाली कंडीशन होती है ना, तब हमारे अर्थ का जो स्पीड है वो क्या हो जाता है प्यारे दोस्तों, रिड्यूस्ड हो जाता है, जबकि इंक्रीज होता है कब, पेरीहेलियन पोजीशन में, यानी जब ये पास पास में होते हैं पेरीहेलियन वाला पोजीशन बनता है, तब ये लोगों, तब इसका जो स्पीड है वो बढ़ जाता है, यहाँ पे कम हो जाता है। तो आपको ये याद रखना है, ठीक है, अच्छे से याद रहेगा आप सभी लोगों को, क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स भी यहाँ पे अफेक्ट करता है उसके रिवॉल्यूशन को, हमारे अर्थ के रिवॉल्यूशन को, ठीक है। चलो भाई, तो देख लिया ना, इसका आंसर समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि if we observe from the northern hemisphere we see the we see the apparent movement of the sun, यानी कि हम क्या करेंगे, जब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर से मतलब ऑब्जर्व करेंगे तो हमें क्या लगेगा, मतलब हम देखेंगे apparent movement of the sun, यानी हमें ऐसा लगेगा कि जो सन है वो मूव कर रहा है। तो आप देखते हैं इसका उत्तर क्या होगा, the apparent movement of the sun can be observe from both northern and southern hemisphere. देखो भैया, यहाँ पे बोला था कि बस नॉर्दर्न हेमिस्फीयर से हम ये ऑब्जर्व कर सकते हैं, ऐसा थोड़े ना, हम साउदर्न हेमिस्फीयर से भी उसको ऑब्जर्व कर सकते हैं ना। जो साउदर्न हेमिस्फीयर में रहने वाले लोग हैं उनको भी तो लगता होगा कि जो सूरज है वो इधर से उधर, इधर से उधर मूव कर रहा है, है ना, उनको भी लगता होगा जैसे हमें लगता है, सिंपल सी बात है। तो दोनों ही हेमिस्फीयर से हमें वो दिखाई देंगे, ठीक है।
The dates of equinox change every year, ऐसा होता है क्या? नहीं, एक आध दिन का चेंजेस आ सकता है हर, मतलब बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं आएँगे। तो देखो यहाँ पे इसको हमने सही करके लिखा है कि the dates of equinox may be same और वेरी बाय अ डे और सो, यानी कि मतलब वो हर साल सेम हो सकता है या फिर एक आध दिन का अंतर आ सकता है, बाकी ज़्यादा अंतर नहीं आएगा, ठीक है। तो ये उसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे कि North Canada experiences summer from September to March, यानी कि जो नॉर्थ कनाडा है वो सितंबर से मार्च तक क्या करता है, समर को एक्सपीरियंस करता है। Is it right? No, is it not correct. तो सही सही आंसर क्या होगा? देखो ये जो नॉर्थ कनाडा है ना वो एक्सपीरियंस करता है समर को फ्रॉम मार्च टू सितंबर। यहाँ पे इन लोगों ने उल्टा लिख दिया था सितंबर टू मार्च, नहीं मार्च टू सितंबर, ये होगा सही आंसर, ठीक है। तो इसको आप टिक करियो। पांचवा है कि when it is summer in South Africa Australia has winter. क्या ये बात सही है कि जब हमारे साउथ अफ्रीका में समर होगा तो ऑस्ट्रेलिया में विंटर होगा? नहीं, जब साउथ अफ्रीका में समर होगा तो ऑस्ट्रेलिया में भी समर होगा, विंटर नहीं होगा, ठीक है, दोनों एक ही साथ रहते हैं। तो ये आपका सही उत्तर होगा। इसको बस ये ऑस्ट्रेलिया हैज यहाँ पे समर कर लेना, ठीक है प्यारे दोस्तों। देखिएगा यहाँ पर अभी आगे एक और क्वेश्चन है, और भी क्वेश्चन है, मुझे लगा था सारे क्वेश्चन खत्म हो गए। Duration of day time is less on the vernal and autumnal equinoxes, मतलब जो ड्यूरेशन है डे टाइम का वो लेस होता है क्या वर्नल और ऑटमनल इक्विनॉक्सेस पे। तो duration of day time and night time is same on the vernal and autumnal equinoxes. देखो प्यारे बच्चों, इक्विनॉक्स के बारे में मैंने आप लोगों को बताया था, चाहे वो कोई सा भी इक्विनॉक्स होने दो, स्प्रिंग वाला या फिर ये ऑटमनल वाला, दोनों में क्या होता है, जो हमारे डे और नाइट टाइम है ना वो सेम होते हैं, बारह घंटे का, बारह घंटे का दिन, बारह घंटे की रात, ठीक है। Spot the error in the diagram. अब इस डायग्राम में जो एरर है ना उसे आपको स्पॉट करना है, ठीक है भैया, आओ कर देते हैं। तो ये है हमारा डायग्राम, आप देख सकते हो। इसका उत्तर इधर देखो, देखो जैसे कि इसमें क्या गलती है, आओ आओ मैं आपको दिखाती हूँ। <clears throat> यहाँ पर इन लोगों को ना देखो, इधर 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 क्या आना चाहिए, यहाँ पर 21 जून आना चाहिए, ठीक है। आप लोगों ने ये डायग्राम देखा होगा आपके टेक्स्ट बुक में, यहाँ पे 22 दिसंबर आना चाहिए, 22 दिसंबर, ठीक है। और ये ट्वेंटी थर्ड, ये ट्वेंटी सेकेंड मार्च, ठीक है। हाँ ये तो राइट है, रुको मैं इधर दिखा दूं आप लोगों को, ये देखो देखो यही एक डिफरेंस, मतलब यही एक गलती है कि इधर ट्वेंटी फर्स्ट जून आना चाहिए, इधर ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर आना चाहिए था ना, क्योंकि दिसंबर से फिर ये मार्च पे जाएगा, राइट, फिर मार्च से जून, क्योंकि तीन तीन महीने पे ये चेंजेस होते, मतलब चेंजेस हमें देखने के लिए मिलते हैं। फिर ये जून से सितंबर, सितंबर से दिसंबर, इस प्रकार से ये चलेगा। ओके, तो देखो ये स्प्रिंग इक्विनॉक्स है, ये ऑटमनल इक्विनॉक्स है, ठीक है, याद रखना। हाँ चलो, तो समझ में आया क्या गलती थी। तो इसीलिए मैंने, मैंने ना जब मैं आपको पढ़ा रही थी तब भी मैंने आपको दो डायग्राम मोस्ट इंपॉर्टेंट करके बोले थे, जिसमें से एक तो ऐसा वाला था और दूसरा जो मैंने आपको खुद बना करके दिया था, वो दो डायग्राम अच्छे से कर लिया ना, फिर आपका काम खत्म, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें क्या लिखा हुआ है कि draw a diagram showing the cycle of season in the southern hemisphere. तो ये वाला डायग्राम आप लोग बना सकते हो, ये आपके टेक्स्ट बुक में भी दिया गया था, तो ये डायग्राम आप लोगों को यहाँ पर बना देना है, ठीक है। तो ये है आप लोगों का सही जवाब। अब इसके बाद देखेंगे यहाँ पर आपका क्वेश्चन हो चुका है समाप्त, यानी कि इस चैप्टर के अंदर बस इतने ही क्वेश्चंस दिए गए थे, सारे क्वेश्चंस के आंसर मैंने आप लोगों को दे दिए हैं प्यारे बच्चों। तो बस अब आप लोग इसको अपनी नोटबुक में लिखिएगा और अच्छे से पढ़ाई कीजिए ताकि आप एग्जाम में ये चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन छोड़ करके ना हो। यही चैप्टर नहीं, जो आपके दूसरे लेसन्स है उससे भी क्वेश्चन छोड़ करके मत आना, सारे क्वेश्चंस को करके आना, ठीक है। अगर आप एक्सप्लेनेशन के वीडियोस देख लोगे ना तब आप पक्का करके आओगे, ठीक है। भरोसा करो एक बार और पढ़ाई करो अच्छे से, ठीक है। और आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। ये पीडीएफ चाहिए तो आपको मिल जाएगा हमारे Telegram चैनल में, और जो हमारा ऐप है उसमें भी मिल जाएगा। उस ऐप का लिंक ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां से आप क्या करोगे प्ले स्टोर में जाकर के उस ऐप को डाउनलोड कर लो, ठीक है। बहुत यूजफुल ऐप है, आपको सारे सब्जेक्ट के टेक्स्ट बुक भी मिल जाएंगे, नोट्स भी मिल जाएंगे, ठीक है। इसलिए आप उसको जरूर से डाउनलोड कर लीजिएगा। ओके, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। सभी को नमस्ते।